श्रीमद् राजचंद्र वचनामृत, पत्रांक सात सौ चौरासी, सेवन एटी फोर,
સાતસો મુંબઈ,
मुंबई,
અષાઢ
आषाढ़ सुदी चार, रवि उन्नीस सौ तिरपन।
રવિ ઓગણીસો સાચા જ્ઞાન અને સાચા ચારિત્ર
सच्चे ज्ञान के बिना और सच्चे चारित्र के बिना जीव का कल्याण नहीं होता, ये निस्संदेह है।
જીવનું કલ્યાણ ન એ નિસંદેહ.
सत्य पुरुष के वचनों का श्रवण, उसकी प्रतीति और उसकी आज्ञा से प्रवृत्ति करते हुए जीव सच्चे चारित्र को प्राप्त करते हैं, ऐसा निस्संदेह अनुभव होता है।
સત્પુરુષના વચન તેની પ્રતીતિ અને તેની આજ્ઞા જીવ સાચા ચારિત્રને એવો નિસ્સંદેહ અત્રેથી યોગવાસી
यहां से योग वशिष्ठ की पुस्तक भेजी है, उसे पांच दस बार पुनः पुनः पढ़ें
તે પાંચ તથા વારંવાર
और वारंवार विचारना योग्य है। पत्र किसके प्रति है अज्ञात है,
પરંતુ
परंतु सत्पुरुष के वचनों का श्रवण वही सम्यक ज्ञान, उसकी प्रतीति वही सम्यक दर्शन और उनकी आज्ञा अनुसार प्रवर्तन करना वही सम्यक चारित्र।
સત્પુરુષના વચનનું શ્રવણ એ અને તેની આજ્ઞા એટલે ચારિત્ર
ऐसा प्रभु कहते हैं कि निस्संदेह अनुभव हो रहा है।
એવો પ્રભુ નિસંદેહ
उपनिषद ने घोषणा की, उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य वरान निबोधत। हे जीव उठ, जागृत हो, उसका तुम बोध प्राप्त करो जो तुम सदा हो। और दूसरी ही पंक्ति में कहा कि ये पथ, ये पंथ दुर्गम है, अर्थात जागना अति दुर्लभ है, दुर्गम है। और उसका कारण ये है कि हमें निद्रा में रुचि है, और उसका कारण है कि निद्रा में कुछ फायदों का अनुभव होता है। जागना कठिन है क्योंकि निद्रा में ही रुचि है, इसलिए ज्ञानियों का पूर्ण प्रहार रुचि पर होता है। जिसकी रुचि टूटे उसका सब टूटेगा बाद में। जागना दुर्गम है क्योंकि निद्रा में रुचि है, क्योंकि निद्रा में फायदे दिखते हैं।
છે કારણ કે એ નિદ્રામાં ફાયદા
मोह निद्रा की बात चल रही है यहां।
મોહ જીવને
मोह निद्रा में जीव को फायदे दिखते हैं।
क्या हो सकता है? निद्रा में भला क्या फायदे हो सकते? दो फायदे हैं। एक, निद्रा में दुख का बोध नहीं होता, और दूसरा फायदा, स्वप्न देखने की सुविधा रहती है। पहला फायदा, ये फायदा ही नहीं है, पहले तो दुख का बोध नहीं होता। दुख नहीं होता तो फायदा कहलाता, दुख का बोध नहीं होता। किसी की किसी की हड्डी टूटी हो या किसी के पैर पर टांके लगाने हो या कोई सर्जरी हो, कुछ काटना पड़े, सबसे पहले क्या किया जाता है? जिसकी टीना बहन ने पढ़ाई की है और कभी भी उस ज्ञान का उपयोग नहीं किया, एनेस्थेशिया, कि जो चीर फाड़ उसके ऊपर हो, उस शरीर पर उसका बोध उसे नहीं होना चाहिए। और ज्ञानी कहते हैं, मोक्ष का द्वार नर्क से गुजरता है। समझने की जरूरत है। स्वर्ग अच्छा लगे तो स्वर्ग रखो, मुझे मोक्ष पसंद है इसलिए मोक्ष रखता हूं। मोक्ष का द्वार खुलता है नर्क में से गुजरने से। अब ये क्या है नर्क में से? फिर से दुख भुगतना आया? नहीं, तुम दुखी ही हो। ये दुख का बोध होना चाहिए। आप दुखी हो आपके दोष की वजह से, और उस दोष का भी आपको बोध नहीं है। कितने होशियार ऐसे होते हैं, उन्हें ऐसा ही लगता है कि खुद सच्चे ही हैं और सामने वाले ने ऐसा क्यों किया। वो इतना ज्यादा मूर्छित है, इतना ज्यादा मूढ़ है। आत्मनिरीक्षण के लिए भी आपको थोड़ी बुद्धि और थोड़ी पवित्रता चाहिए, दोनों आत्मनिरीक्षण करने के लिए। मैं आत्मनिरीक्षण को पार करने वाला हूं और सीधा ही ध्यान पर जाऊंगा, पर मैंने कभी नहीं कहा है कि आत्मनिरीक्षण की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ज्ञानी कहते हैं कि वो दुख हो तो दुख, पर उसके बोध से ही स्वरूप का बोध होगा। पर में से वृत्ति हटे, पहले वृत्ति का बोध अगर नहीं होगा तो आप हमेशा दूसरों को दोषी ठहराएंगे। हर कोई छल कर रहा है और मैं इस विश्व में सबसे निर्दोष इंसान हूं।
कितना मूढ़ है, उसका भी बोध होना चाहिए। तुम कितने मूर्ख हो उसका भी बोध नहीं है जीव को। मतलब कि दुख का बोध होने के बाद ही परम सुख की ओर आगे तुम बढ़ सकोगे। इसलिए पहले कहा कि दुख का बोध नहीं है, निद्रा में दुख का बोध नहीं है। निद्रा में आप अधमाधम अधि को पतीत नहीं हो निद्रा में। तो आपको निद्रा पसंद आएगी कि जागना? निद्रा ही पसंद आएगी, क्योंकि जागोगे तो आपको ख्याल आएगा कि आप अधमाधम अधि को पतीत हो, सब सही हैं और आप महामूर्ख हो, ये आपको समझ में आएगा। अब किसे महामूर्ख बनना होगा तो क्या करना चाहिए? मूर्छित ही रहना। और इसलिए दुर्गम कहा ये पंथ, क्योंकि आपको निद्रा में रहने में फायदा लग रहा है और उस निद्रा में लंबे समय तक रहने से इतनी जड़ आपकी बुद्धि हो गई है कि कोई आपको समझाए तो हाँ बोलोगे, पर भीतर जो मानना है वही मानोगे। ऐसी स्थिति हो जाएगी। कोई कहे कि आप क्रोधी दिख रहे थे, या कोई कहे आपके इन शब्दों में अहंकार दिख रहा था, तो तुरंत सफाई देने लगोगे। परंतु स्वीकार करने में दुख होता है कि इतना मूढ़ हूं, इतनी अकल नहीं है, पारमार्थिक भी नहीं है और व्यवहारिक भी नहीं है, इतनी भी अकल नहीं है जीवन के इतने अनुभवों में से गुजरने के बाद भी। तो दुखी होने से अच्छा है मूर्छित रहना, ऐसा पसंद करोगे तो एक। और दूसरा है, स्वप्न देखने की सुविधा जागृति में होती है या निद्रा में? निद्रा में। स्वप्न में हमने बहुत निवेश किया है, हमारी बड़ी पूंजी स्वप्न में निवेश हुई है, हमारे जीवन का माधुर्य भी स्वप्न में रहा है और हमें सुख का अनुभव भी अधिकतर स्वप्न में हुआ है। इसलिए जागृत होने से डरते हैं, क्योंकि जागृत होने से सत्य का सामना करना पड़ेगा। और इसलिए जागृत होने के बदले स्वप्न हमें प्रीतिकर लगता है और जागना हमें प्रीतिकर लगता नहीं है। अन्यथा लोग नशा क्यों करते होंगे, दारू क्यों पीते होंगे? आप बॉलीवुड देखो तो जैसे ही दुख आए तो पहले दारू की ओर जाए, जैसे ही तनाव आए वैसे ही सिगरेट के पास जाए, हाँ? ऐसा दिखाते हैं। और फिर चेतावनी भी होती है, पर चेतावनी इतनी छोटी होती है और चित्र बहुत बड़ा होता है। तनाव है तो एक फूंक दो, या बहुत दुख आए तो दुख को भुला देती है। दारू दुख को भुलाती है, मिटाती नहीं है, पर दुख को भुलाती है। जीव में इतनी शक्ति उत्पन्न नहीं हुई है कि दुख को भुलाना नहीं है, दुख का नाश करना है। नाश नहीं, आत्यंतिक नाश, फिर से उत्पन्न ना हो इस तरह।
पर उसके लिए आपको आत्मनिरीक्षण की लंबी प्रक्रिया से गुजरना होगा, जिसमें आपका राम तो दिखेगा नहीं, पर रावण का ही साक्षात्कार पहले होगा। राम का साक्षात्कार बाद में होगा, शुद्ध स्वरूप का बोध तो बाद में होगा, पहले सारी वृत्तियों का बोध होगा। जैसे जैसे बादल के ऊपर विमान जाता है, पर उसके पहले बादलों से तो गुजरना होगा, फिर ऊपर जाता है। ऐसे ही स्वरूप का बोध हो और शुद्ध चेतना का अनुभव हो, उसके पहले अशुद्ध मानसिक दशा का दर्शन होता है उसके मूल कारण के साथ, और कैसे वो अपने साथ ही चालाकी करता है। तो निद्रा उसे प्रीति कर लगती है, क्योंकि एक में तो दुख का बोध नहीं होता, दोष होने के बावजूद, दोष होने के बावजूद दुख का बोध नहीं होता, नंबर एक। और नंबर दो, सपना देखने की सुविधा रहती है, क्योंकि सपने में से जागृत होकर सत्य का सामना करने की अभी उसमें तैयारी, साहस नहीं है। तो यदि उसे निद्रा में फायदे दिखेंगे तो स्वाभाविक है उसे निद्रा में रुचि होगी, तो स्वाभाविक है कि जागने की उत्कंठा ही नहीं रहेगी। फायदे में जिसे रुचि लगेगी उसे जागने की इच्छा ही नहीं होगी। कृत्रिम प्रयत्न करेंगे, मतलब बाह्य क्रिया भी करेंगे, अलार्म भी रखेंगे, पर यदि आपको जागने की ही उत्कंठा ना हो तो पहले तो 15-20 मिनट तक अलार्म बजता रहेगा। हमारे यहाँ दूसरे कमरे में ऐसे सिस्टम है, आसपास के सब जाग जाते हैं, ऊपर नीचे वाले सब जाग जाते हैं, बाद में जिसे जागना है वो जागता है, और जागने के बाद वो अलार्म को बंद करके फिर करवट बदलकर वापस सो जाता है। बेबी नहीं, बेबी तो लंदन जा रही है कल, बाबा की बात कर रहा हूं। हाँ, तो जागने की यदि उत्कंठा ना हो तो तुम्हारे प्रयत्न भी, तुम्हारा अलार्म बजेगा तो तुम्हें लगेगा अरे मैं किसी बीच रिसोर्ट में हूं और वहां संगीत बज रहा है, तुम उसे भी अंदर की घटना बना दोगे, बाहर की घटना है पर उसे अंदर की घटना बनाकर उसे मिक्स कर दोगे, मतलब जागोगे नहीं, अथवा तो जागे तो भी करवट बदलकर फिर से सो जाओगे। जरा सा कोई प्रसंग बने तो फिर से आज सत्संग में एकदम रंग चढ़ेगा, तो कल कोई सांसारिक प्रसंग आए तो उसमें इतना मशगूल हो जाएगा कि सत्संग का रंग पूरा उतर जाएगा। जागने की ही उत्कंठा नहीं होती। मूर्छा इतनी ज्यादा गहन है कि एक निवृत्त कर्नल थे, मिलिट्री अफसर, और वे रिटायर हुए। तो जब वो ड्यूटी पर थे तब उनका एक नौकर, सर्वेंट जो भी कहो, एक रखा था जो उन्हें हर रोज सवेरे चार बजे उठाता और कहता, साहेब उठिए, परेड का समय हो गया है, वक्त हो गया है, बस इतना ही, उठाना और याद दिलाना। तो अब तो वे रिटायर हो चुके थे, अब उन्हें क्या जरूरत थी इस नौकर की। फिर भी उन्होंने रखा था और उससे कहा कि तुम्हें यही ड्यूटी जारी रखनी है। उसे भी समझ में नहीं आ रहा था कि अब तो कोई परेड नहीं है तो अब मुझे क्यों रखा है। चलो मुझे तो पगार मिलती है, पर वो क्यों चार बजे व्यर्थ ही उठते हैं अब अब तो ड्यूटी नहीं है। रोज सवेरे उठाता था, चार बजे उठाता था, साहेब परेड का समय हो चुका है। साहेब उठते और कहते खड्डे में जाए परेड। दूसरा तो मैं बोल नहीं सकता यहां से, तो खड्डे में जाए परेड, और करवट बदलकर सो जाते। एक दिन नौकर ने पूछा कि अगर सोना ही है तो जागते हो किस लिए और जगाने वाले को रखते हो किस लिए? तो कहा, बरसों से इच्छा थी कि जब तू कहे कि परेड का समय हो चुका है जागो, तो मैं ये कहूं कि किसी परेड वरेड में जाना नहीं है, खड्डे में जाए परेड, और मैं फिर से सो जाऊं। पर जब मैं ड्यूटी पर था तब ऐसा नहीं कर सका। इसलिए उस इच्छा को पूरी करने का सुख ले रहा हूं कि जो वर्षों से मेरी इच्छा थी कि खड्डे में जाए परेड, वो अब मैं बोल सकता हूं। देखो, जगाने वाला रखा है वो भी एक ढोंग है, क्योंकि सोने की ही इच्छा है। फैमिली डॉक्टर है आपके, आजकल फैमिली फिजियोथेरेपिस्ट भी होते हैं, फैमिली टेलर होता है, उसी तरह फैमिली गुरु जो प्रवचन देते रहेंगे और हम सुनते रहेंगे, तो हमें लगेगा कि देखो हम में कितनी जागने की उत्कंठा है। और फिर से संसार का प्रसंग बने तो खड्डे में जाए सत्संग, हम तो मजा कर लेते हैं। मतलब कितना दंभ करता है, वेश धारण करता है, नित्य क्रम लेता है, किताबें पढ़ता है, सत्संग में जाता है, परंतु जागने की उत्कंठा नहीं है। इसलिए ये सब करने के बावजूद करवट बदलकर सो जाता है। और 20 वर्ष के बाद अचानक उसकी बत्ती जलती है कि मैंने किया क्या सत्संग में जाकर, मैंने नियम लेकर क्या हासिल किया, मेरे आसक्तियों में कोई फर्क पड़ा नहीं है। नियम लिए और वृत्ति में तो कोई फर्क नहीं है, और ऊपर से व्रत का अहंकार किया वो अलग। भगवान ने तो अच्छे से पकड़ा है। परम कृपालु देव की एक चमत्कारिक शैली थी। कितने शब्दों को नग्न किया कृपालु देव ने और कितने शब्दों को सजाया परम कृपालु देव ने। मैं आपको एक उदाहरण देकर समझाता हूं। आत्मसिद्धि शास्त्र में धर्म शब्द को नग्न किया है, निर्वस्त्र। बाह्य भाव से हो रही बाह्य क्रिया वो धर्म नहीं है।
शास्त्र का भी शुष्क ज्ञान वो धर्म नहीं है।
એમ
ऐसा कहकर सही धर्म क्या है वो समझाने के लिए धर्म शब्द की धज्जियां उड़ा दी, नग्न किया है धर्म शब्द को।
ધર્મ નગ્ન કર્યું છે ધર્મ
चलो धर्म का अर्थ स्वरूप में स्थिरता, ये बहुत ऊंचा शब्द लगता हो तो धर्म मतलब मैत्री, प्रमोद, करुणा, मध्यस्थता ऐसा रखो, पर कुछ भावना के स्तर की बात करो, किसी संवेदन के स्तर की बात करो।
ચલો ધર્મ એટલે સ્વરૂપમાં ભાવનાના લેવલની વાત
द्रौपदी के चीरहरण की तरह धर्म शब्द का चीरहरण किया और शुद्ध धर्म क्या है वो आत्मसिद्धि शास्त्र में बताया। एक तरह से कितने शब्दों को इस तरह सजाया है जैसे कि आत्मा, इस तरह सजाया है प्रभु ने आत्मसिद्धि में ही।
કેટલાક જેમ કે એવા
रसमय लगता है आत्मा शब्द, रमणीय लगता है, मात्र श्रवणीय नहीं।
ખાલી
प्रयत्न करता है पर कब ऐसी मग्नता का अनुभव हो, ऐसी उसे भावना रहती है। तो आत्मा शब्द को जिस तरह सजाया है कि मानो वैसे आत्मसिद्धि करने के बाद ऐसा नहीं लगता कि आत्मा शब्द प्यारा लगता है, आत्मा प्राप्त करने की इच्छा जागती है। तो ये सत्पुरुष की कृपा दृष्टि है। नहीं तो हमारे जैसे मोह निद्रा में सोए हुए जीव जागना ही भूल गए हैं। मुल्ला नसरुद्दीन का स्वभाव बहुत भुलक्कड़, सब कुछ भूल जाते। इसलिए उनके दोस्त ने कहा कि तुम्हें है ना कुछ याद रखना हो तो हाथ में एक धागा बांध लो, क्योंकि हाथ का तो उपयोग बार बार होता रहता है, तो फिर वो धागा दिखाई देगा और धागा दिखाई देगा तो वो चीज याद आ जाएगी। एक दिन कामकाज सब खत्म हो गया, फिर घर पहुंचे, खाना खाया और अखबार पढ़ने बैठे और हाथ आगे आया और दिखाई दिया धागा। याद ही नहीं आया किस लिए यह धागा बांधा था, क्या काम था। पर सोचा कि आज तो मनोबल दृढ़ ही रखना है, जब तक याद नहीं आएगा तब तक मैं नहीं सोऊंगा। रात के तीन बजे याद आया कि यह धागा किस लिए बांधा था। इसलिए बांधा था कि आज जल्दी सोना है, आज जल्दी सोना है, यह याद दिलाने के लिए धागा बांधा था। पर जिसे भूलने की ही आदत होना, उसे अब अशुभ क्रिया में से निकालकर शुभ क्रिया में डालो, तब भी वो आत्मा को भूलने ही वाला है, वो अपने स्वरूप को भूलने ही वाला है। भूलने की आदत बहुत भयंकर है, क्योंकि निद्रा एक तो गहन है और निद्रा में से जागना ही नहीं है, क्योंकि निद्रा के फायदे दिखाई देते हैं और फायदे दिखाई देते हैं, इसलिए निद्रा में रुचि लगती है। ऐसी हमारी स्थिति है। जीवन मूर्छित रूप से जी रहे हैं।
मैं शरीर हूं, मैं मन हूं। आप ही सोचिए ना, मैं के साथ या तो आप इस आकृति को याद रखेंगे, शरीर को, और या तो किसी मनोभाव को याद करेंगे, मैं इस वक्त सुखी हूं, दुखी हूं आदि। मन के धर्म सब। शरीर और मन के उपरांत कर्मकृत व्यक्तित्व के परे उसका आसार तक नहीं है, अनुभव के स्तर पर भी नहीं और चिंतन के स्तर पर भी कितना चलता है। आप बरसों से सत्संग सुनते आ रहे हो, चिंतन के स्तर पर भी कितनी याद आती है आत्मा। आप आंखें बंद करके बैठो, आपको लगता है कि 12-13 घंटे बीत जाएंगे। अच्छा, मतलब 12-13 घंटों जितना भी सत्संग आपने नहीं सुना। कितने 40 सालों वाले हैं? 40 साल से मुझे सुन रहे हैं तो आपने बहुत सारा सुना तो होगा ना। 30-40 सालों से कितने सत्संग और उद्घोष, प्रवचन, ये वो, और आप 15 मिनट या आधे घंटे के ध्यान में, ध्यान में चिंतन अपेक्षित भी नहीं है, पर मैं कहता हूं कि चलो चिंतन रखो। पूछेंगे कि फिर बाद में क्या करें? मैं सच्चिदानंद स्वरूपी आत्मा हूं, बाद में क्या? कुछ भी नहीं, गहराई में स्पर्श ही नहीं हुआ। वो आपके ध्यान में ये बात स्पष्ट होगी, इसलिए देखना आपको ध्यान का समय ही नहीं मिलेगा। क्रिकेट मैच देखने का टाइम मिलेगा पर ध्यान का टाइम नहीं मिलेगा, क्योंकि आपको डर लगता है अकेले रहने में, आपको डर लगता है आपके सोचने के ढंग से, आपको डर लगता है 40 सालों से आत्मा की बातें सुनने के बाद भी आप एक जगह स्थिर नहीं बैठ सकते हो। शुद्ध भाव को भूल जाइए और परम सुख को भी भूल जाइए। अरे तत्व चिंतन, चलो साक्षित्व तो न रहे, पर मैं कहता हूं आत्मचिंतन करो आंख बंद करके आधा घंटा, तो आपको लगेगा कि साहेब पौने दो घंटे बोले, वो तो मैंने दो बार सुना, पर कुछ धारण ही नहीं हुआ, क्योंकि मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं कि परावर्तना, आप आंखें बंद करके पूरी परावर्तना कीजिए, पर ऐसा होगा नहीं। याद शक्ति की समस्या नहीं है ये, ये रुचि की समस्या है। आपको रुचि ही निद्रा में रहने की है, आपको जागने की रुचि ही नहीं है। भले आप प्रोफेसर न बनो, भले आप वक्ता न बनो, परंतु जो एक डेढ़ पौने दो घंटा जो मैंने बोला है वो प्रवचन आपने दो बार सुना हो तो चलो पौना घंटा आंख बंद करके उसका चिंतन करो। आप नहीं कर पाओगे। प्रेम की बकवास करना हमें सूझेगा, पर कितनी गहराई हृदय के लेवल पर है वो आपकी जीवन प्रतिक्रिया, प्रतिक्रिया, प्रतिक्रिया मात्र है। मैं तो ये कहना चाहता हूं कि प्रतिक्रिया भी नहीं है आपके जीवन में, प्रतिक्रिया में भी क्रिया है।
एक्शन है, कर्म है, कर्ता है। मैं तो आपको कर्ता के रूप में भी नहीं देखता हूं, खाली भोक्ता देखता हूं। प्रलोभन और भय के धक्के जैसे ही आते हैं, वृत्तियों के धक्के जैसे ही आते हैं, वैसे आप धक्का खाकर गिर जाते हो बस, और क्या करते हो। इसलिए आप साक्षी तो नहीं बन पाए हैं, मुझे तो आप कर्ता भी दिखते नहीं हो, सिर्फ भोक्ता दिख रहे हैं, कर्म फल के भोक्ता। प्रतिक्रिया के लिए भी कर्ता मजबूत होना चाहिए। अपने जीवन की जांच करो, इतनी मूर्छा में जीवन जा रहा है, घटनाओं का धक्का लगे उस प्रकार आपका दिमाग चलता है, आपकी सोचने की प्रक्रिया, आपकी संवेदना, आपकी बड़बड़, आपकी क्रिया प्रतिक्रिया भी जैसे धक्के से, वो भी जैसे आप करते हो ऐसा दिखता नहीं है, क्योंकि तीन स्टेप्स आपको आगे के पूछे जाए तो आपके पास उसका जवाब नहीं है। मतलब गुस्सा आया इसलिए प्रतिक्रिया की, ये सब नखरे क्या हैं? पर यही नखरे क्या हैं? ये आप जो कर रहे हैं वही नखरे हैं, पर उसका बोध हो, इतना होशियार होना चाहिए ना। मतलब आप करता भी नहीं हो, क्योंकि आपके दिमाग में से बराबर प्रोसेस होकर आप प्रतिक्रिया नहीं करते हो, ये तो बस हो जाती है। और हर बार आपको कहना पड़ता है सॉरी, मुझसे भूल हो गई। ये सब क्या है? ये आपकी अजागृति का संकेत है। ये आवेगपूर्ण जीवन है। आवेगी जीवन जीवन का बहुत ही निम्न रूप है, पशुओं के जीवन से थोड़ा ही ऊपर है, क्योंकि आप अपने आवेग को जान सकते हैं, पशु ये नहीं जान सकते। इससे ज्यादा आप मनुष्य के लेवल पर भी नहीं हो, दिव्य जीवन का तो छोड़ दो, क्योंकि हर बार हर चीज के लिए आपके पास सिर्फ सॉरी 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 ही है। मतलब इतना तो साफ है भूल हुई है कि नहीं, आप मूर्छित है ये एकदम साफ है। सही कहा? क्योंकि एक जागृत व्यक्ति स्वरूप के प्रति भी जागृत है और बाह्य जीवन में भी जागृत हैं, क्योंकि वे शांत हैं। शांत है वही जागृत रह सकते हैं। होशियार जागृत नहीं रह पाएगा, धनवान भी जागृत नहीं रह पाएगा। जो शांत है, और शांत कौन है? जो शुद्ध है वही शांत है, और जो शांत है वही जागृत है। जागृति एक ऐसी चीज है जो नियम में से नहीं आती। उपवास नियम में से हो सकता है, खाना मत खाओ। यदि आपने खाना नहीं खाया तो आपने उपवास किया है। सभी चीज के लिए ले लो। जागृति के लिए नियम लो, पर उसके लिए कोई नियम नहीं है। जागृति का उपाय क्या है? तो कहा जागृति। और जागृति का उपाय क्या है? तो कहा जागृति। एक बार तो आपको जागना ही होगा।
मैं देह नहीं हूं, मैं मन नहीं हूं, मैं साक्षी स्वरूप आत्मा हूं, मैं सच्चिदानंद तत्व हूं, मैं एक शांतिपूर्ण शक्तिशाली आत्मा हूं।
આત્મા છું, આનંદ તત્વ છું. I'm a powerful. આ છે મને આની
ये जागरण चाहिए मुझे, इसकी धुन नहीं चाहिए, मुझे इसका जप नहीं चाहिए। ये जागरण आपके हर एक निर्णय में, आपकी हर एक क्रिया में, आपकी हर प्रतिक्रिया में।
જાગરણ તમારા દરેક તમારી દરેક તમારા દરેક એક્શનમાં,
मैं तो प्रतिक्रिया में भी कहता हूं, इसलिए प्रतिक्रिया तो थोड़ी तो मंद होगी। हर जगह ये जागरण चाहिए। और बाद में आप देखोगे कि कितनी चित्त वृत्तियां जागृत होती हैं, कितनी वृत्तियां उत्पन्न होती है, क्योंकि जिस क्षण आपने कहा मैं शांतिपूर्ण आत्मा हूं, आनंदपूर्ण आत्मा हूं, इसलिए कोई भी चेष्टा करने में आपको संकोच होगा कि तो फिर किंचित मात्र भी ग्रहण करना ये तो सुख का नाश है, किंचित मात्र करूं ही क्यों? बात समझ में आ रही है? ये निद्रा बहुत भयंकर है, उसका क्या करना चाहिए, उसका उपाय क्या है? तो कहा मूर्छा से जागना हो तो कोई जगाने वाला चाहिए। यहां वचनामृत ही सत्पुरुष से शुरू हुआ है, और सत्पुरुष अर्थात जिन्हें निष्दिन आत्मा का उपयोग है, मतलब जो आत्मा के प्रति जागृत है, कोई जागृत ही जगा सकते हैं। एक करोड़ जीव सोए हुए हो, पर एक जागृत हो तो वो एक करोड़ को जगा सकता है। पर जागा हुआ, जागे हुए का संग चाहिए। कोई मां जैसा प्यार दिखाए। बालक सोया है, स्कूल का टाइम हो रहा है, आजकल तो सारी स्कूलें सात आठ बजे शुरू हो जाती हैं, हमारी तो दस बजे होती थी, नौ बजे उठो तो भी चलता था। पर उस समय का युग ऐसा था कि हम पाँच बजे उठ जाते थे। अब सात आठ बजे की स्कूल होती है और उन्हें उठना नहीं होता, और माँ को एक ही बार कहा हो कि मम्मी कल मेरी परीक्षा है या कुछ है, मुझे उठा देना। मम्मी लात खाकर भी हिलाकर तुम्हें उठाएगी, क्योंकि तुम्हें मूर्छित अवस्था में समझ ही नहीं है कि ये मेरा हितेच्छु है, ये समझ ही नहीं है। तुम दिव्य को भी सामान्य मानोगे और सामान्य को कभी शायद दिव्य मान लोगे, यही तुम्हारी मूर्छा है। पर वो लात खाकर भी तुम्हें हिलाकर उठाएगी। मैं तो कहूंगा शॉक ट्रीटमेंट कहोगे तो भी चलेगा। जब बिल्कुल गॉन केस हो ना, तब कहते हैं अब उसे शॉक दो। शॉक दो मतलब खास तौर पर कुछ नहीं, अचानक से उसे डांटो तो वो शॉक ही है।
उपदेश से हो सके तो आदेश नहीं देते ज्ञानी। सामान्य बोध से तुम खींच सकते हो, तुम ऐसा करो, यह आज्ञा भी नहीं देंगे, क्योंकि ये उनकी रुचि नहीं है, ये हमारी कमियां हैं कि उपदेश पर से आदेश पर जाना पड़ा। आदेश से भी नहीं होगा तो डांट आएगी, डांट से भी नहीं होगा तो पड़ी चोयना आएगी। इसलिए एक बार हृदय में बोल दो कि मुझे शौक देकर भी जगाना। हृदय में ही बोलना, वरना सब आसपास के लोग आपको बताने लगेंगे कि अभी शौक देने की जरूरत है। और ज्ञानी की डांट काम कर जाती है, क्योंकि हम इतने वात्सल्य की अपेक्षा के साथ जाते हैं और धड़ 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 शौक दिया जाता है। इसलिए शौक शब्द उचित है। धरती कंप हो उठता है तुम्हारे विचारों में कि अरे जिन्हें मैंने तन मन धन समर्पित किया वो मुझे मूर्ख कह रहे हैं, मेरा प्रमोद करने के बदले मुझे मूढ़ कह रहे हैं। और उसी धरती कंप से कभी शायद तुम जाग जाओगे। तो मैं उनके तरीकों की गहराई में नहीं जा रहा, लेकिन अहो सत्पुरुष के वचनामृत मुद्रा सत्समागम सुती चेतना जागृत करम। मेरी चेतना सोई हुई है, पर कोई जगाने वाला मिल जाए तो सोए हुए को जगाएंगे, जगाएंगे और चलाएंगे, चलाएंगे। चल रहा होगा उसे दौड़ाएंगे, दौड़ रहा होगा उसे पहुंचाएंगे। ये तो मैं अपने अनुभव से कह रहा हूं। प्रभु ने तो इतना ही लिखा है, सुती चेतना जागृत करम। सोई हुई चेतना को जागृत करते हैं। आप आखिरी बार उपकार मत देखना गुरु का, कल या परसों या हफ्ते भर पहले या एक महीने पहले। आप तब से उपकार याद करना जब से आपको हिलाकर जगाया है। आप किसी के बारे में कोई भी वीडियो चलाओ और किसी के भी गुणग्राम करने हैं तो करो, जैसे आज आपने किए। ठीक है, मेरे लिए तो एक निमित्त ही है मेरे गुरु के उपकारों को याद करने के लिए। आपको जिनकी पूजा करनी है करो, पर मुझे तो वो सोई हुई चेतना जागृत करके दौड़ाने तक की पूरी यात्रा आंखों के सामने आ जाती है। आपने कहा आधा घंटा बैठना, मुझे तो पता नहीं था, मुझे कहा था आधा घंटा बैठना है, इसलिए मैंने तो मौन भी ले लिया था, मुझे तो बैठना ही था। लेकिन हृदय कोरा नहीं रहा मेरा। आपको उत्साह हो, आपको जो भी, लेकिन ये पूरी, अरे
મોડું દૂધ તમે
फीका दूध लंदन का पियोगे मुझे पता है, लेकिन वैसे अगर फीके दूध का गिलास हो तो गले से नहीं उतर सकता है, मेरे गले से तो नहीं उतरेगा।
ખબર છે. અને એક ચમચી
और एक चम्मच शक्कर डालो तो करते करते पियोगे। वही वही गिलास, सिर्फ एक teaspoon या टेबल स्पून शक्कर अगर मिला दो, और वही वही शरीर, वही रिश्तेदार, वही जगत, पर सिर्फ सदगुरु तुम्हारे जीवन में आ जाए।
એ જ just addition of one
दूध शरबत में नहीं बदल गया,
દૂધ શરબત
वही वस्तु है आसपास, लेकिन मजा आ जाएगा। चलो दूध नहीं समझ आ रहा है तो लस्सी रखते हैं कि लस्सी है मतलब दही है, लेकिन उसमें शक्कर नहीं मिलाई है, तो क्या यह दही गले से उतरेगा?
લસ્સી
और थोड़ी शक्कर डाल दो तो शेरे पंजाब हो जाएगा,
થઈ જાય.
है कि नहीं? बड़ी कढ़ाई भरकर सब्जी हो, काजू और किशमिश डाले हुए हो। भाविन नीचे बैठे हो आज? आप वो गीत गाना अंत में, बार बार दिन ये आए, जन्मदिन के लिए नहीं कि पर इन्हें नीचे बैठने का ही मन हो इसके लिए।
તમે પેલું બાર બાર એ દિન જન્મદિવસના હિસાબે નહીં કે એને નીચે જ બેસવાનું.
तो इन्हें काजू किशमिश का बहुत शौक है, कहीं भी अगर सब्जी हो तो कहेंगे बहुत काजू किशमिश डाले हैं, कोई भी कोल्हापुरी हो या दूसरी कोई हो।
તો આને કાજુ દ્રાક્ષનો છે કે તો કાજુ દ્રાક્ષ નાખેલા છે, કોઈ બી હોય, આ હોય તે હોય.
मैंने कहा जब छोटा था तब मैं काजू किशमिश अलग से निकाल देता था, अब जो भी आता है वो खा लेता हूँ, बात अलग है।
નાનપણમાં તો કાજુ દ્રાક્ષ બાજુ પર કાઢીને ખાતો, હવે જે આવે તને તમને કાજુ દ્રાક્ષ હોય તો એમ લાગે કે બહુ રિચ શાહી શાહી શબ્દ,
आपको काजू किशमिश हो सब्जी में तो लगता है बहुत रिच, शाही शाही शब्द इस्तेमाल करते हैं, हाँ?
હા, એમાં મીઠું
उसमें नमक नहीं है तो कुछ मज़ा नहीं है आपके काजू किशमिश में।
કાંઈ મજા નથી તારા કાજુ દ્રાક્ષ.
सब्जी में गिर गए हो ऐसा लगता है कितनी बार,
પડી ગયા હોય શાકમાં એવું લાગે, બોલ ગંદા થઈ ગયા હોય એવું લાગે.
गंदे हो गए हो ऐसा लगता है, और थोड़ा नमक डाल दो तो कैसा उंगली चाटने जैसा हो जाएगा।
અને થોડું મીઠું નાખી દો તો કેવું આંગલા ચાટવા જેવું. સદગુરુ અને સદગુરુ લાવશે એવી, સદગુરુ
सदगुरु सदगुरु देते हैं ऐसी, सदगुरु कोई व्यक्ति नहीं है,
સદગુરુ દ્રષ્ટિ પર્સન
सदगुरु एक दृष्टि है, शायद किसी व्यक्ति के माध्यम से ऐसी दृष्टि हमें देते हैं।
એવી દ્રષ્ટિ આપને આપે એ જ વર જે કટકટીયો લાગતો હોય હવે કર્મ ખપાડવાનું સાધન લાગે.
वही पति जो बहुत झगड़ालू लगता था अब कर्म खपाने का साधन लगता है। आज इतने, आज महंत स्वामी का भी फोन था, अभी रास्ते में ही आया था।
અમારે એટલા આજે મહંત સ્વામીનો બી ફોન હતો, હમણાં જ રસ્તામાં આમ અરસપરસ અમારે ઘણું ઘણું સ્નેહ
हमें एक दूसरे के लिए बहुत बहुत स्नेह शब्द भी मैं बोलता नहीं हूँ, उनका वात्सल्य ही बोलता हूँ। मैंने तो आशीर्वाद ही मांगे, उन्होंने बधाई दी इसलिए मैंने आशीर्वाद मांगे, बधाई नहीं देते तो आशीर्वाद भी नहीं मांगता।
વિશેષ કરે છે તો આશીર્વાદ માંગુ, તો આશીર્વાદ બી ના અને
सबने कहा, गोकुल भाई का भी आया, दूसरों का भी आया, बाकी सबके भी थे।
ગોકુલભાઈ બીજા બધા તો
तो गोकुल भाई ने पूछा, कैसी है तबीयत?
ગોકુલભાઈ
मैंने कहा, बहुत अच्छी है, सब कुछ सामान्य है, शुगर, ब्लड प्रेशर, आपकी कैसी है?
આપનું કેમ છે? તો કે હું માપતો જ નથી, માપું તો વિકલ્પો થાય.
तो उन्होंने कहा, मैं मापता ही नहीं हूँ, मापू तो विकल्प होते हैं ना।
મેં સાહેબ, હું વિકલ્પ કરવા નથી ઈચ્છતો, એટલે હું દર સોમવાર એટલે એક જ વિકલ્પ રાખવું એટલે દેહનું પણ ચાલે અને આત્મા પણ બાકીના દિવસો વિકલ્પ કરવાનો પણ પેલા
मैंने कहा, साहेब मैं भी विकल्प नहीं करना चाहता, इसलिए हर सोमवार को मापता हूँ। मतलब एक ही विकल्प रखता हूँ जिससे देह का भी चलता है और आत्मा का भी। बाकी के दिनों में विकल्प करना नहीं है, लेकिन उसको याद रखना है, इसलिए फिर गलत खाना नहीं है।
યાદ રાખવાનું. તો વાત કરતા કરતા મેં વાત બધી કરી, પછી ચાલો
तो बात कर रहे थे, बात सबकी की। फिर मैंने कहा, चलो अब मैं फ़ोन रखूं?
કે મેં કર્યો તો તો તમારા પગ માટે,
तो उन्होंने कहा कि मैंने किया था आपके पैर के लिए, लेकिन हम तो दूसरी ही समय सार की बात करने बैठ गए।
પણ અમે તો બીજી બધી સમયસરની વાત એ બધી વાત કરવા બેસી ગયા.
उन्होंने पूछा, पैर कैसा है?
તો કે સાહેબ જવાના હતા એટલે કોઈ પ્રોગ્રામ હતો એટલે કોઈ
मैंने कहा, साहब ऑस्ट्रेलिया जाना था, इसलिए कोई कार्यक्रम था नहीं, इसलिए कोई अपेक्षा करते नहीं है। तो अब मैं पंद्रह दिन का मौन ले लेता हूँ और आठ घंटे स्वाध्याय, चार घंटे ध्यान भक्ति में बिताने की मेरी योजना है।
તો પંદર દિવસ અને આઠ કલાક સ્વાધ્યાય, ચાર કલાક ધ્યાન ભક્તિને એ બધામાં વિતાવવાનો મારો પ્લાન છે. એટલે દુઃખ તો થાય છે એ અર્થમાં કે પીડા તો થાય, પણ આમ તો તો વધારે વધારે એનો
तो दुख तो होता है इस अर्थ में कि पीड़ा तो होती है, लेकिन वैसे भी आराम ही करना है, जितना हो सकता है मैं उसका सदुपयोग करूं।
હવે આ દ્રષ્ટિ
अगर ये दृष्टि मेरे गुरु ने मुझे नहीं दी होती तो हाय हाय के सिवा क्या होता।
હાય હાય સિવાય શું લંગડાતા લંગડાતા બાથરૂમમાં જવાય છે.
लंगड़ाते लंगड़ाते बाथरूम में जाता हूं, पहले दो तीन दिन तो घुटनों के बल गया, बेचारे को कितनी बार उठाऊं उसे।
ફર્સ્ટ ટુ ક્રોલ કરીને ગયો, કેટલી વખત
और, और तो तकलीफ तो है, लेकिन ज़्यादातर तो यही लगता है कि मैं खुद के साथ समय बिता सकूंगा।
અને એવું એટલે પણ બધું હું પોતા સાથે રહી શકીશ ને
उन लोगों ने भी कहा कि आप मार्च में आइए, इसी बहाने पूरे साल का कार्यक्रम तैयार हो गया।
માર્ચમાં આવો ને માર્ચમાં એ બહાને આખા વર્ષનું શેડ્યુલ થઈ ગયું.
कल फाइनल चेकिंग है, परसों तो रखा जाएगा।
કાલે ફાઇનલ છે ને પછી પરમ દિવસે ઓ every day of every day till thirty તમારા.
अगले साल के हर दिन, हर दिन इकतीस दिसंबर तक आपके कारण।
So giving all the dates to Yogi Sabhagriha for booking everything, all the trips, everything, all the shivirs.
योगी सभागृह की बुकिंग की सारी तारीख दे दी गई हैं, हर चीज़, हर यात्रा, सब कुछ, सब शिविर। मुझे नहीं पता कौन सा ग्रंथ, लेकिन सब शिविर।
Though I don't know which granth, but all the shivirs. દ્રષ્ટિ, દ્રષ્ટિની વાત છે.
दृष्टि, दृष्टि की बात है।
તો એક ચમચી દૂધમાં નાખો, દૂધ દહીં
एक चम्मच दूध में डालो और दूध दही बन जाता है। दूध तो वही का वही, लेकिन उस चम्मच का चमत्कार देखो, उस जामन का चमत्कार, सदगुरु का।
એ પણ એ ચમચીનો એ એ મેલવાનો ચમત્કાર સદગુરુનો. સી, સેકન્ડ વર્લ્ડ વોર
देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध के समय लंदन पर हमला हुआ था। बहनें लंदन जा रही हैं कल, इसलिए मैं, मैं ठीक से उस जगह को नहीं जानता।
I don't know
लेकिन हार्ट ऑफ द सिटी में वहाँ जीसस की मूर्ति है, मार्बल की जीसस की मूर्ति है, और जो बम धमाका हुआ जर्मन्स के द्वारा उसमें पूरी मूर्ति टूट गई।
There was a statue of Jesus, marble statue of Jesus. અને જે બોમ્બિંગ થયું જર્મન્સ દ્વારા એમાં આખી But the people around were so attached to that statue and that material of it.
लेकिन मूर्ति के आसपास जो लोग थे उन्हें मूर्ति और उस सामग्री से इतना लगाव था कि उन्होंने कहा कि अगर मूर्ति टूट गई है तो कोई बात नहीं, किसी अच्छे मूर्तिकार को बुलाइए और इसे फिर से इकट्ठा करें और कम से कम दरार दिखे ऐसी बनाई, हमें यही मूर्ति चाहिए और यही सामग्री भी इन्हीं सारे टुकड़ों में से बननी चाहिए।
So they said કે ના ભલે ટુકડા થઈ ગયા છે કોઈ સારા મૂર્તિકારને કહો કે બધું ભેગા કરી ને પોતાને મૂર્તિ તૈયાર થશે. Want statue and the same material આ જ બધા
तो उसने सब टुकड़ों को जोड़ा और पूरी मूर्ति फिर से बनाई, लेकिन दुर्भाग्य से दोनों हाथों के टुकड़ों का चुरा हो गया था।
તો એને બધું ભેગા કરીને સાંધા અને પાછી બનાવી. અનફોર્ચ્યુનેટલી બે હાથનો પીસ આખો કટકો થઈ ગયો. તો મૂર્તિકારને કીધું હવે તું કર હાથ વિના કેવું?
मूर्तिकार को कहा कि अब तुम करो, हाथ के बिना तो कैसी लगेगी मूर्ति। बहुत ही आसान था कि नए हाथ बनाएं और हाथ को जोड़ दें।
તો it is very simple, નવા હાથ જોઈન કરી દેવાના. પણ એને નીચે બોર્ડ લગાવ્યું
लेकिन उसने नीचे एक बोर्ड लगाया, अब मेरे हाथ रहे नहीं हैं, इसलिए मेरे हाथों का काम मैं संतों के द्वारा करूंगा।
કે હવે મારા હાથ રહ્યા નથી એટલે મારા હાથોનું કામ સંતો દ્વારા.
इतना सुंदर लिख दिया।
એટલું સરસ લખ્યું. તમે સદગુરુનો મહિમા
आप सदगुरु की महिमा देखिए कि मेरे हाथों का काम अब जिन हाथों के द्वारा ईश्वर काम करते हैं वो काम अब सत्पुरुषों को सौंप दिया है।
કે મારા હાથોનું કામ હવે જે હાથ દ્વારા ઈશ્વર કામ કરે એ કામ હવે સત્પુરુષ. So if I come and statue there, then
इसलिए अगर मैं आऊंगा और मूर्ति होगी तो हम देखने जाएंगे, लेकिन ये सच्ची घटना है, कोई बनाई हुई कहानी नहीं है।
but this is true story. અને આવું બોર્ડ I don't know exactly.
वहां पर बोर्ड भी लगा हुआ है, मैं नहीं जानता कि वो लंदन के कौन से हिस्से में है।
So મહાયાત્રા માટે તમને તૈયાર,
तो महायात्रा के लिए हमें तैयार करते हैं सदगुरु, जिस यात्रा का कोई परिचय नहीं है और जिसका किनारा भी दिखता नहीं है।
જે યાત્રાનો કોઈ પરિચય નહીં અને જેનો કિનારો આપણે માનસરોવર ગયા, આપણે ત્યાંની વેધરનો કોઈ પરિચય નહીં, ત્યાંના ટેરેનનો કોઈ પરિચય નહીં, ત્યાંના ઓક્સિજનની શું સ્થિતિ થશે અને તમે બ્રીધિંગ કેવી કરી શકશો, કોઈ પરિચય નહીં.
हम सब जब मानसरोवर गए थे, हमें वहां के मौसम का कोई परिचय नहीं था, वहां के रास्तों का कोई परिचय नहीं था, वहां पर ऑक्सीजन की क्या स्थिति होगी और हम सांस कैसे ले पाएंगे, कुछ पता नहीं था।
We were exercising, we were preparing ourselves.
हम कसरत कर रहे थे, खुद को तैयार कर रहे थे।
Still so many um, could not even come for the Kailash yeah, Pradakshina and all.
कितने लोग कैलाश की प्रदक्षिणा भी नहीं कर सके थे।
પરિચિત નહોતો,
परिचित नहीं था, लेकिन हमें किनारा दिख रहा था।
દેખાતો હતો કે બસ હવે
बस इतना करेंगे और हमारी प्रदक्षिणा पूरी हो जाएगी। यहां तो किनारा भी दिख नहीं रहा है और परिचित भी नहीं है।
અહીંયા તો અને પરિચિત એવાને માટે તને ઉત્સાહિત કરવો કે નાનું
इसके लिए तुम्हें उत्साहित करना कोई छोटा काम नहीं है। तुम छह महीने या एक साल के लिए जाओ और तुम्हें मास्टर्स का सर्टिफिकेट दिखे तो तुम्हें उत्साहित कर सकते हैं। बस अब एक साल की ही बात है, अब छह महीने की ही बात है। थोड़ी घर की याद आएगी, लेकिन खींच लेना, लेकिन अच्छे से करना, उसका किनारा है। इसका तो किनारा भी भवसागर का अंत भी दिख नहीं रहा है और आप छोटी सी नाव लेकर निकल पड़े हैं। मतलब ये आपका बल नहीं है, सदगुरु के समागम का भी प्रभाव है।
लेकिन चूक जाना बहुत सरल है, नहीं चूकना दुर्गम है। चूक जाना बहुत सरल है। अनंत काल में अनंत बार सदगुरु का योग मिला, लेकिन जो रंग चढ़ना चाहिए वो रंग चढ़ा नहीं। थोड़ी खुमारी आई, थोड़ी रुचि कर सका, थोड़ी प्रशंसा कर सका, थोड़ी अनुमोदना कर सका, थोड़ा विनय बता सका, लेकिन जो रंग चढ़ना चाहिए, जिसके कारण चारित्र के क्षेत्र में, जिसके ऊपर पूरा ये पत्र है, पहला कदम रख सके। शादी और बच्चे, ये सब तो आपने तिर्यंच के भाव में भी किया है। तिर्यंच के भाव में, एकदम कुत्ते के भाव में, डुक्कर के भाव में भी किया है। इसमें क्या बड़ी बात है? कोई ऐसा कदम रखने का मन हो जिसमें सर्वसंग परित्याग हो, जिसमें पंच महाव्रत ग्रहण हो कि चौथी प्रतिमा ग्रहण हो, और क्रम से चाहे हो, लेकिन ऐसा रंग चढ़ा नहीं। क्यों? क्योंकि दृष्टि की मलिनता। एक दुर्भागी जीव था एक राज्य में, और सभी उसके दुर्भाग्य की बात करते रहते थे। अब जिसके बारे में बात होती है उसे हमेशा ऐसा ही लगता है कि सब दखल क्यों दे रहे हैं, सब व्यर्थ बातें क्यों कर रहे हैं, जबकि वो हमेशा व्यर्थ बातें करते हैं।
હવે જેના વિશે વાત થાય ને એને એમ જ લાગે everybody is why everybody is why everybody is gossiping when you are full of gossip. Why people overreacting?
क्यों लोग अधिक प्रतिक्रिया दे रहे हैं, क्यों लोग अधिक नाटकीय बन रहे हैं?
Why others over dramatizing? Because હમણાં તું પાર્ટિસિપન્ટ છે.
क्योंकि अभी आप प्रतिभागी हैं इसलिए। ऐसा अगर दूसरों के साथ हुआ होता तो आप ही इसमें सहभागी बनते।
આવું બીજાનું હોય તો તું સાથે ભાગીદાર બને.
जब आपके साथ हुआ है, आपको लगता है कि क्यों सब, आपको क्या, मेरा पैर टूटा है तो आपको पूछने की क्या जरूरत है?
તમને it is you, why is everybody, તમારે શું છે?
मेरा अभी दिमाग अगर ठिकाने पर ना हो और आप पूछे कैसे हैं बापा, इस तेल से पैर में मालिश करना, ग्यारह तेल की बोतल है घर पर, सब लगाऊँगा तो पैर ही नहीं रहेंगे।
મારું હમણાં મગજ ઠેકાણે ન હોય, કેમ છે આ તેલ તેલની બોટલ લગાડું તો પગ જ રહેશે નહીં. અગિયાર તેલની બોટલ છે.
ग्यारह तेल की बोतल है।
એક તો ઓરેન્જનું
एक तो संतरे का, संतरे को निचोड़ कर उसका तेल है कुछ, वो तो लगाता हूं मैं, लगाता हूं क्योंकि नेमी को उसकी सुगंध पसंद है इसलिए।
ઓરેન્જ કારણ કે
और हम बगल में सोते हैं, पूरा दिन कांव कांव करे, मैं बाथरूम में भी नहीं जा सकता, इसलिए इस वजह से उसे कमर की समस्या शुरू हो गई।
અને આપણે બાજુમાં સૂતા હોઈએ, આખો કરે, નહીં એટલે
इसलिए बच्चे अभी मदद कर रहे थे, अब नहीं होगा तो ये ये इसका नाम क्या है, ब्रह्म भट्ट को बुला लूंगा मैं। मुझे पसंद है। तुम्हें मेरा सानिध्य पसंद है या नहीं पता नहीं, पर मुझे तो तुम्हारा बहुत पसंद है। हंस भी सकता है, रो भी सकता है। मुझे जो हंस और रो दोनों कर सकते हैं वो पसंद है। प्रभु की बात आए तो तुरंत रोना आ जाए, और बाकी कोई भी बात आए तो हंसी में उड़ा देना चाहिए।
तो अभी पौने घंटे तक ये फिजियोथेरेपी करता है और अब मैं, मेरी कल से शुरू होगी, दस दिन नहीं करनी थी इसलिए तो अब कल से शुरू होगी। तो यही कार्यक्रम रहता है, इसलिए हमने एक फैमिली फिजियोथेरेपिस्ट ही रख लिया है, क्योंकि वो दूसरा कुछ कर ही नहीं सकता। मम्मी मैं और ये कराएं तो उसमें उसका पूरा दिन ही गुजर जाता है। मैंने कहा ये दोषी जा रहे हैं सत्ताईस तारीख को, ये दोषी जा रहे हैं हांगकांग, ऐसे मुझे समाचार मिले थे। तो मैंने कहा उनके घर में रहना और हमारा इलाज करना। मेरे कहने का मतलब ये है कि वो इतना दुर्भागी था, पूरे गांव में उसकी बात होती थी, बेचारे का नसीब ही कितना फूटा हुआ है। राजा को लगा, राजा थोड़ा दयालु, प्रेम से भरा, संवेदनशील था, तो राजा को लगा मेरे होते हुए कोई दुर्भागी कैसे रह सकता है, मैं उसका दुर्भाग्य दूर करूंगा। तो उन्हें पता था हर रोज वो इस रास्ते से गुजरता है, तो वहां एक पुल पार करना था, एक ब्रिज। तो राजा को मन हुआ कि हजार सोना मोहरे, एक हजार सोने के सिक्कों की एक थैली बनाई और उसे पुल पर इस तरह रखी कि जब वो वहां से गुजरेगा उसे वो दिखेगी, हजार सोना मोहरे मिलेंगे, उसी पल उसका दुर्भाग्य टल जाएगा। तो मुझे ऐसा करने दो। तो हमारे जो हेल्पर हैं वो दरभंगा, तुमने दरभंगा तो कहा ही नहीं नेमी, बिहार कहाँ, लेकिन बिहार महत्वपूर्ण नहीं है, दरभंगा महत्वपूर्ण है। हम एक मेडिकल कैंप रखने वाले हैं दरभंगा में। आमतौर पर जितने भी बिहारी हेल्पर्स होते हैं ना, किसी के भी घर पर, वो उस जिले से होते हैं। तो मैंने कहा आप सब मेरे साथ आइएगा, मैं इस तरह कोलकाता की ट्रिप रखूंगा, कोलकाता से मैं भी दरभंगा आऊंगा, अभी एयरपोर्ट बना है अभी अभी। तो मैंने कहा मैं आऊंगा और आप सब कैंप में कहना हमारे मिशन का है, हमारे मिशन का है, ऐसा कहकर सेवा देना। तो किसी वजह से उसका कुछ बेचारे, एक तो वो लोग इतने कर्जे में और कर्जे में ही होते हैं, यहाँ आए तो भी कर्जा ही चुकाते रहते हैं। उसमें उसके कुछ कुछ गलती हुई और उसके सत्तर हजार जितने कुछ पैसे जो उसने मुश्किल से जमा किए थे वो सारे चोरी हो गए। इतना बेचारा अशांत हो गया। मैंने राहुल से आज ही कहा, आज कुछ भी अगर तुम्हें दान आदि करना है तो पहले इसके सत्तर हजार रुपये माफ कर दो, दे दो उसे। बेचारा इतना तनाव में था कि उसे उसे दारू की लत लग गई थी। वो मुझसे कह रहा था कि मैं क्या करूं, लेकिन मैं इस दुख को भूलूं कैसे। तो मैं तो तभी कहने वाला था, लेकिन नेमी ने कहा कि नहीं नहीं, आपके बर्थडे के दिन पर कहिएगा। उससे कहना इतना तुझे पाप लगा, ये चार पांच दिन जो तनाव में रहा वो, मुझे तो तभी कहना था। वो इतना खुश हो गया, उसने कहा मैं मुक्ति का अनुभव कर रहा हूं। मैंने कहा अब कम पीना, कम पीना बहनों, कम पीना, दारू कम पीना। ये हम कम पीना से शुरू करें तो सामने वाला कहेगा नहीं पिएंगे।
ऐसा है, पर ये रंग कितना टिकता है देखते हैं वो। तो राजा ये बैग रखकर एक तरफ, नौ बज गए, मैं अब तो अपना विषय शुरू करने वाला हूं। तो हे भगवान, चलो तो आ, हाँ, बैग रखकर दूर से ऐसे देख रहे थे और वो उस तरफ से आ रहा था, वो पुल के नज़दीक आ रहा था। तो कहा कि बस थोड़े ही समय में उसका सौभाग्य उदय उदय सौभाग्य होने वाला है। और अचानक उन्होंने देखा कि उसने अपनी आंखें बंद कर ली और ऐसे ऐसे करके चलता हुआ आ रहा था और पुल जैसे ही खत्म हुआ उसने आंखें खोल दी। राजा भी हैरान थे। उन्होंने कहा यह क्या हो रहा है? तो उसने कहा मैं इतना दुर्भागी हूं कि मुझे एक नकारात्मक विचार आया, अगर मैं अंध बन गया तो क्या होगा, क्या मैं जीवित रह पाऊंगा? तो मैं कोशिश कर रहा था जैसे कि मैं अंध हूं और कोई दिक्कत नहीं हुई, बीच में एक चीज टकराई थी, बस उतनी सी दिक्कत आई, बाकी कुछ भी नहीं। दुर्भागी, इतने हम दुर्भागी हैं कि अनंत काल में सत्पुरुष का योग हुआ, फिर भी दृष्टि की मलिनता, मतलब जानने का अहंकार, परम विनय की कमी कमी, संसार की आसक्ति और ध्येय का निर्णय ही नहीं है। क्या करना है जीवन में उसका निर्णय ही नहीं किया। इस कारण ये योग भी अयोग सिद्ध हो गया। इसलिए कहा कि सत्पुरुष तो पारसमणि है। एक सेठ थे और उनकी बड़ी बड़ी टंकियां थी, लोहे की टंकियां, तेल का व्यापार था, तेल भरते थे और फिर बेचते थे। इसलिए बार बार वहां पास में सीढ़ी रहती थी, उस पर चढ़ते थे, तेल कितना है देखते थे, तेल बेचते थे और बहुत अच्छी कमाई हो रही थी। नियमित सत्संग में जाते थे। दुर्भाग्यवश उदय बदल गए और उनका दिवाला निकल गया। ऐसी स्थिति हो गई। सत्संग में आने के भी ठिकाने नहीं रहे उनके। पर संत तो करुणावंत थे, तो उन्होंने पूछा, भाई आप पहले आते थे और अब नहीं आते? तो कहा इतनी चिंता है, इतना तनाव है, सत्संग में भी यही विचार आते हैं, आकर भी क्या करूं? तो पूछा क्या हुआ है? फिर उन्हें सब समझाया। तो उन्होंने कहा देखो मेरे पास पारसमणि है, वो तुम लोहे की टंकी में डाल देना, पूरी सोने की हो जाएगी। संत पर इतना ज्यादा विश्वास था कि लिया और गया वहां कोठार में और सीढ़ी पर थोड़ा चढ़ा और रहा नहीं गया, इसलिए ऊपर से फेंका और वो अंदर गया। लेकिन टंकी बिल्कुल भी सोने की नहीं हुई। ये सारी अतिशयोक्ति ज्ञानी करते हैं, पर ऐसा कुछ होता नहीं है। कुछ सोने की हुई नहीं। उन्होंने सत्संग में जाना ही बंद कर दिया। तो संत एक बार उनके घर पर पधारे। कहा आहार के लिए नहीं आया हूं, आपकी खबर पूछने आया हूं।
तो उन्होंने कहा कि मैंने डाला था पर कुछ हुआ नहीं। तो कहा ऐसा हो नहीं सकता।
સીડી
सीढ़ी पर चढ़े और देखा तो कहा ऊपर आओ।
અંદર
अंदर जाले जम गए थे, जाले, कॉबवेब्स।
ઝાલા કોબવેબ્સ એટલે પેલું પારસ
इस कारण वो पारसमणि वहीं अटक गया था, उसका स्पर्श तक नहीं हुआ था।
એક્ઝેક્ટલી
बिल्कुल यही हमारे साथ हो रहा है।
પારસમણી
पारसमणि जैसा बोध जाता है अंदर, लेकिन हृदय को स्पर्श ही नहीं करता। यदि योग्यता हो और योग्यता के साथ साथ सत्पुरुष का समागम करें, पुद्गल की आसक्ति छूटते चली जाती है, परमात्मा के लिए तड़पते जाता है। वो तड़प वेदना में बदल जाती है, वेदना लय बन जाती है, प्रभु प्रभु लय लगती है और उससे प्राप्ति होती है। पर इतना ध्यान रखना कि केवल सत्पुरुष के संग से नहीं होगा। सत्पुरुष का संग पर उनके साथ प्रेम तंतुओं से जुड़ जाना। आपको यदि इस प्रगति को देखना है और आपको यदि अपने भाव को वैराग्य में बदलते देखना है और वैराग्य को त्याग में बदलते हुए, या दीक्षा या सर्वसंग परित्याग या और कुछ, तो प्रेम तंतु से सत्पुरुष के साथ जुड़ना होगा।
માત્ર
मात्र सत्पुरुष की प्राप्ति ये परिणाम नहीं लाएगी, परंतु प्रेम का तंतु धागा अगर वो जुड़ जाए तो होगा।
પણ થ્રેડ
तो कैसा? तो जिस तरह मछली और पानी का संबंध है, वैसा शिष्य का गुरु के साथ संबंध होता है। पानी के बिना ठीक हो आप, ऐसी कोई मछली देखी है?
તમે
ऐसी कोई मछली देखी है कि पानी हो तो ठीक रहता, पर नहीं है तो कुछ नहीं, चला लेंगे। वो कहती है जल मेरे लिए जल नहीं है, जल मेरे लिए जीवन है। मतलब ये नहीं, यदि सत्पुरुष का सत्संग नहीं, दर्शन नहीं, सेवा नहीं, तो ये जीवन मुरझाया हुआ, कुमला हुआ उसे लगे, इस तरह का अटूट संबंध होना चाहिए तो कार्य होता है।
આ નથી જો સેવન આ એવી તો જો સમજી
देखो, इतना समझ लो कि तीव्र प्रेम की आवश्यकता पड़ेगी और उसमें से जगत सारा फीका लगना चाहिए।
એમાંથી જગત
सीधा आपको फीका नहीं लगेगा, सारी बुद्धि की कल्पना है।
ડાયરેક્ટ તમને ફીકું નહીં લાગે, બધી બુદ્ધિની કલ્પના બુદ્ધિનું કાર્ય છે to repeat what someone has said
बुद्धि का कार्य है किसी और का कहा हुआ दोहराना, और आपको भ्रम होता है कि आप उसे मानने लगे हो, पर आप सिर्फ उसे दोहरा रहे हो जो किसी और ने अनुभव किया है, किसी और ने अनुभव किया है।
અને you get a ભ્રમ કે you are started believing, but you are just repeating what someone can experience, someone has experienced. So બુદ્ધિ can take you somewhere, of till the level of decision,
तो बुद्धि आपको अवश्य कहीं ले जा सकती है निर्णय के स्तर तक, पर वो उस निर्णय को अमल में नहीं ला सकती।
the decision.
उसके लिए आपको धड़कता हृदय चाहिए, मतलब प्रेम।
You need ધબકતું હૃદય, એટલે કે પ્રેમ.
तो बाकी सब कुछ आप परीक्षा दो या और कुछ दो, तब उसमें तो आप किसी और की अनुभूति दोहरा रहे हो, जो अच्छी बात है, वो कोई और सत्पुरुष ही है। तो यह अच्छी बात है। तो आप निर्णय के स्तर पर जाओगे, ये सही है और ये गलत है, तो यदि सच है तो आ जाओ तुम भी, ये सात है और तुम आठवें। अगर ये आपको इतना ही सही लगे एक बरस के बाद, क्योंकि बुद्धि कायर है, परंतु क्योंकि वो निर्णय लेती है, आपको कायर नहीं लगती बल्कि बुद्धिशाली लगती है, परंतु हकीकत में बुद्धि कायर है। शूरवीर तो हृदय है और हृदय मतलब प्रेम। तो अच्छी बात है कि आप बहुत नियमित हो, बरसों से सत्संग सुनते आ रहे हो, बहुत अच्छे। ये आपको ज्यादा स्पष्टता देता है और आपके निर्णय एकदम ठोस होते हैं, बिल्कुल स्पष्टता के साथ। पर जब बात अमल में उतारने की होगी तब आपके प्रेम की परीक्षा होगी, ना कि आपके स्मरण शक्ति की। इसकी कोई परीक्षा लेता ही नहीं ये कोठारी स्वामी कि हृदय की कोई परीक्षा ही नहीं, सब बुद्धि की ही परीक्षा लेते हो कि कितना याद रहा, कितना धारण किया, कितना अच्छा लगा वो भी नहीं, कितना याद किसी को अच्छा ज्यादा लगा हो पर उसका जो भी ज्ञानावरणी का उदय हो तो धारण कम होगा। तो आपको धारण करने के अलावा और क्या फायदा हुआ? तो मैं कोई समय नहीं देता प्रश्न पत्र बनाने में या जांचने में। हाँ, मैं आपके मार्क्स अवश्य देखता हूं और गोल गोल बना बनाकर भेजता हूं वापस। पर अब आप स्कूल में इतने माहिर बने हुए हो चीटिंग करने में, पूरे 10-12 बरस आपने ट्रेनिंग ली हो नकल करने की, तो यहाँ अगल-बगल में देखकर 15-20 मार्क्स नहीं मिलेंगे? मिल जाएंगे। परंतु इन परीक्षाओं का आप गर्व तो करना ही मत, 25 मार्क मिले तो भी, क्योंकि जब तक तीव्र प्रेम के तंतुओं से सद्गुरु बंधे नहीं होंगे, हृदय, हृदय का कार्य है ये, क्योंकि हृदय सीधी छलांग लगाएगा, उसे क्रम क्या है वही पता नहीं। बुद्धि कहेगी कि इस तरह से पहले ट्रेनिंग लूंगी, शुरुआत में 7 में से 6 दिन रात्रि भोजन नहीं करूंगी, फिर 5 दिन नहीं करूंगी, फिर ये, और जो प्रेम से जुड़ा हुआ है आपको नहीं अच्छा लगता, लो छोड़ दिया आज से। तो हृदय लाभ नुकसान शाता अशाता नहीं देखेगा। शरीर, आहार, आराम, इन सब के प्रति वो उदासीन होता जाएगा। मतलब जरूरतें, शौक, सुविधाएं, सब कुछ। आपको क्या लगता है, मीरा रात भर भक्ति करती थी तो कितने अलार्म रखती होगी?
तुमने रखा नहीं?
તાર બ્રિટિશ
तुम्हें ब्रिटिश एयरवेज से कल जाना है, दो बजे जाना है, तो अलार्म रखा नहीं?
જવાનું છે રાખ્યો કે પાછું
फिर शायद नौ बजे ही आए। रिया सो गई थी सिंगापुर एयरपोर्ट पर, या कहाँ, ऑकलैंड एयरपोर्ट पर, क्राइस्ट चर्च एयरपोर्ट पर अकेली आ रही थी। ये उसके निगहबान बने थे, ये गिलानी, और जो कुछ भी कहानी बनी थी वो अकेली आ रही थी। मैं गया था उसे एयरपोर्ट पर लाने के लिए, क्वींसटाउन में, बरसों पहले, और उस पर निगाह रखे हुए ही था। तुम इस एयरपोर्ट पर सिंगापुर पर बेटा ठीक से चेक इन हो गई तो हाँ पापा एकदम अच्छे से, और बहुत उतावली हूँ आपसे मिलने के लिए और ऐसा सब। फिर क्राइस्ट चर्च पर वो दो घंटे था, और अरे तुम सोने वाली हो तो किसी से तो कह दे कि तुझे जगाए। इतना भी क्या गुमान में रहना कि हम तो प्लेन उड़ने वाला होगा तब जाग ही जाएंगे। फिर तो पता नहीं किस तरह जाग गई। और हाँ मैंने जगाया कह रही है, और फिर बैठ गई प्लेन में और पहुंच गई। तो आप समझें मीरा ने कितने अलार्म रखे होंगे, क्योंकि वो तो कितनी रातें तक सोई नहीं, कितनी रातें। एक आध रात की बात हो तो जाग लेते हैं। हाँ, जिस तरह आसाम की सफारी में गए थे सदगुरु और सब, और सारी रात जागना था, एक आधी रात तो जाग लेते हैं हम भी। हाँ, पर पता नहीं काजीरंगा या कुछ, काजीरंगा, हाँ अच्छा, तो रात भर की सफारी थी और सब चल रहा है अभी न्यूज़ में जो भी है। एक आध रात की बात हो तो हम जाग लेते हैं, पर रातों पर रात जागना हो तो कितने अलार्म उसने रखे होंगे। ना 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 ना, सिर्फ विरह वेदना उसने रखी थी, वही उसे जगाए रखती थी। कम आराम से चलाती थी और आहार उसे नीरस लगता था। आयम्बिल मतलब क्या, तो स्वादिष्ट आहार नहीं खाना, तो ये कैसा है आयम्बिल? स्वादिष्ट नहीं खाना। किसलिए दुखी होना जीवन में? दुखी क्यों होना? कोई भी आहार स्वादिष्ट ना लगे वो सच्चा आयम्बिल। और आपको टेंशन हो और आप खाना खाते होंगे, आपको कुछ स्वाद पता चलता है? उसी तरह जिसे अपार मिल गए हैं परंतु एकत्व प्राप्त नहीं किया, समीपता प्राप्त हुई है परंतु एकत्व प्राप्त नहीं हुआ है, वो तो उसका प्रभु प्रेम ही उसे विरक्ति दिलाएगा, और वही सच्ची विरक्ति है। इसलिए तो, तो जब सत्य की खोज में प्रेमी भक्त निकलता है तो वो ये नहीं कहता है कि मैं सत्य की खोज में निकला हूं, वो कहता है कि मैं प्रीतम की खोज में निकला हूं। देखो देखो, सत्य के वक्त किसी ने ताली नहीं बजाई। जैसे ही मैंने प्रीतम कहा, पूरी रुमानी बन गई या नहीं बात।
तो कहते हैं ऐसा सब कुछ आपके श्रीमत के पंथ में होगा। हाँ सही है, आनंद घन जी फिर हमारे हुए मतलब, क्योंकि आनंद घन जी कहते हैं ऋषभ जिनेश्वर प्रीतम मारो रे, ऐसे अध्यात्म योगी ऐसा नहीं कहते कि ऋषभ जिनेश्वर यही एक सत्य है और ऐसा सब कहते हैं प्रीतम मारो, मेरा और ऋषभ का संबंध प्रीतम का है, मैं प्रेमी वो प्रीतम मेरा। पूरी बात घूम जाती है। प्राप्ति का एक, आपसे एक रिंग खो गई, अंगूठी, आपकी अंगूठी गुम हो गई और आपकी बेटी गुम हो गई, दोनों में गुम ही हुआ है, दोनों सरीखे हैं, दोनों की वेदना में फर्क है। तो कहा उसमें दुख होगा, ढूंढेंगे भी अंगूठी को, पर मिली नहीं तो दूसरी बनवा लेंगे या फिर अंगूठी के बिना चला लेंगे। पर बेटी खो गई, उसमें वेदना की तीव्रता ही कुछ अलग होगी। और अंगूठी मिल जाए और प्राप्ति में जितनी खुशी होगी और बेटी मिले और उसकी प्राप्ति की खुशी समान होगी। इस पूरी यात्रा को क्यों ना हम रोमानी बना दें।
रोमांटिक।
आनंद घन जी सम्मति देते हैं। उन्होंने वीर जी ने चरने लागू अंत में कहा है, पहले ऋषभ जिनेश्वर प्रीतम म्हारो रे और न चाहू रे कंत, और मतलब सारे पर, ऋषभ जिनेश्वर के अलावा बाकी सब कुछ मुझे व्यर्थ, तुच्छ, असार, आनंद लेने योग्य भी नहीं, निंदा करने योग्य भी मुझे नहीं लगते। अब ये तो कोई अलग ही स्तर की बात हुई। हम संसार की निंदा करते करते क्या है पैसा, क्या है नेमी, दिन में दो तीन बार तो सुनता ही हूं मैं, कहता है पैसा तो हाथ का मैल है। ठीक है, उसकी एक ही इच्छा है, एक पुराण पुरुष और पुराण पुरुष के प्रेम संपत्ति के बिना मुझे कुछ नहीं चाहिए। कुछ सूंघना अच्छा नहीं लगता, कुछ सुनना अच्छा नहीं लगता, कुछ देखना अच्छा नहीं लगता, कुछ चखना अच्छा नहीं लगता, कुछ स्पर्श करना अच्छा नहीं लगता, कुछ नहीं। एक पुराण पुरुष और पुराण पुरुष की प्रेम संपत्ति, तुम बस इतना ही करो, वो आएगी, विरक्ति आएगी, और वो हृदय से निकली विरक्ति बहुत गहरी होगी। हृदय भाव का केंद्र है, वैराग्य एक भाव है, वैराग्य किसी विचार का नाम नहीं है, और विचार की अपेक्षा भाव की गहराई अधिक है, वो आपके अस्तित्व के ज्यादा करीब है। विचार बहुत ऊपरी सतह पर है, वैराग्य के विचारों पर अटके मत रहना, कायर।
भाव के स्तर पर जाए वो वैराग्य की अनुभूति एकदम गहरी बन जाती है। हृदय भाव का स्थान है, प्रेम हृदय से जुड़ा हुआ है, और अगर प्रेम में से विरक्ति आए, वो विरक्ति एकदम ठोस होती है, नियम की मोहताज नहीं होती है। नियम ले लेकर टिकना उसमें नहीं होता है, उसे कुछ अच्छा ही नहीं लगता। मीरा को पूछा होगा कि आज तो लाखन सी बनाया था और आज तो घेवर, चलो राजस्थान ले तो घेवर, तो कहेगी परमात्मा के अलावा मुझे और कुछ नहीं चाहिए। अब घेवर हो या केर हो, देखो एक समझना और एक लगना दो अलग बात है। आपको अच्छे से समझ में आता है कि ये केर है और ये घेवर है, पर मुझे तो समान मानना है। सर्वे मान्य पुद्गल एक स्वभाव जो वो भक्त कहता है कि परमात्मा के अलावा मुझे सब व्यर्थ अनुभव होता है, तो ये केर भी ले जाओ और ये घेवर भी ले जाओ। उसे लगता है, वो समझता है। इतना फर्क है, प्रेमी भक्त को लगता है, उसे समझना चाहिए, सब तृण समान लगना चाहिए, ऐसा मानता है। वो सिर्फ सोचता है, सिर्फ दोहराता है कि ऐसा लगना चाहिए। दोनों पुद्गल हैं। ये कहता है कि पुद्गल हो या चेतन हो या चेतनेश्वर हो, मेरे कृष्ण के अलावा मुझे कुछ नहीं चाहिए। मेरे तो गिरधर गोपाल, दूसरा न कोई, जिसमें तुम्हारे महावीर से लेकर तुच्छ पुद्गल सब आ जाता है। मेरे तो गिरधर गोपाल। हाँ, आपके महावीर कहता हूं, महावीर नहीं कहता हूं मैं, आपके सांप्रदायिक लेबल की बात करता हूं कि मैंने तो इस स्वरूप में मैंने मेरे भगवान को भजा है, उसके अलावा मुझे कोई रूप नहीं, कोई स्वरूप नहीं, क्योंकि प्रेमी भक्त को भगवान के अलावा सब कुछ एक रूप लगता है, व्यर्थ और आनंद उठाने जैसा नहीं, ऐसा नहीं, नींदने जैसा भी नहीं लगता। इसलिए सोच, कड़वा संसार है और विष रूप संसार है, ये भी ज्ञानी का अंतःकरण नहीं है। कभी-कभी ज्ञानी को बोलना पड़ता है, क्योंकि वही भाषा श्रोता समझ सकते हैं, पर ज्ञानी का अंतःकरण नहीं है। ज्ञानी कहते हैं मुझे उस ओर देखना भी नहीं है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि उस ओर देखना नहीं है, मुझे यही देखना है, मुझे यही अच्छा लगता है। ऐसे प्रभु भक्ति के झरने प्रकट होते हैं, जैसे कि अंधकार में प्रकाश हुआ हो, जैसे कि पैर में नृत्य आया हो। ऐसे उत्सव, उत्सव, उत्सव रूप हर दिन, हर घंटा, हर क्षण, हर घटना उत्सवपूर्ण लगती है। हर उदय उसके लिए उत्सव बन जाता है, हर एक उदय।
तो बीरबल की रेखा जैसा, जैसे ही बड़ी रेखा खींचो तो वो क्या बन जाएगी? छोटी। आप बड़ी रेखा खींचो। ज्ञानी कहते हैं ये कार्य नहीं करते हो, आप नियंत्रणों का इतना तनाव रखते हो, अब से मैं ऐसा रखूंगा, ऐसा करूंगा और वैसा करूंगा। किसी को डाइटिंग करानी हो तो उसे बहुत नियम देने से अच्छा है उसे व्यस्त रखो। वो दोपहर का भोजन ही छोड़ देगा, ये खाना है वो नहीं खाना है। ऐसे उसको आपके मन को प्रभु में लीन करो। तुम नियंत्रण पर जोर देते हो, पर संन्यास एक निमंत्रण की तरह है। प्रभु का निमंत्रण आया है। गोपियों ने कोई समय तय नहीं किया था, मुरली बजी वैसे ही सब छोड़कर भागी। ये एक पूर्णतया आंतरिक जगत की बात है कि चैतन्य की पुकार हुई कि सारी चित्त वृत्तियां दौड़ती जाती है उसकी ओर। वो मुरली का अनुसरण करती हैं, वो उदय का अनुसरण नहीं करेंगी। उदय रहेगा, लेकिन चित्त वृत्तियां उदय को छोड़कर कृष्ण के पास जाएगी, आत्मा की ओर जाएगी। तो विराट का अवतरण ये संन्यास है। परम की खोज कर संसार को छोड़ने का इतना तनाव मत कर। संसार तो छूट जाएगा, उसे छोड़ना नहीं पड़ेगा, लेकिन उस परम का अवतरण आपके हृदय में हो, उसका प्रयत्न करो। कुछ बहुत सकारात्मक निम्न चला जाएगा, और वो चला जाएगा मतलब वो कभी नहीं वापस आएगा, क्योंकि आपको कहीं से खुशी मिल रही है और ये जा रहा है। तो संन्यास संसार को छोड़ने का या संसार से भागने का या संसार को त्यागने का नाम नहीं है, प्रभु को निमंत्रण देना है। फिर सब सूखे पत्ते की तरह गिर जाएगा। सारी वृत्तियां, सारी प्रवृत्तियां सूखे पत्ते की तरह आवाज भी नहीं करेगी। पत्ता पक जाता है तब जैसे का तैसा गिर जाता है, आवाज भी नहीं करता। बहुत आवाज होता था लल्लू जी मुनि को, मैंने ऐसा छोड़ा, ये छोड़ा और ये छोड़ा। मैंने दो पत्नियां छोड़ी। मैंने कितनी? चार माता और कुछ दो पत्नी और एक पुत्र छोड़ा और इतना घर छोड़ा। और प्रभु ने ऐसा कुछ सुनाया तो कान पकड़कर कहा, मैंने कुछ नहीं छोड़ा है। तो कहा, मुनि अब आप त्यागी। चेष्टा में से निकलेगा ना तो अहंकार को स्थान दोगे आप। मैंने किया इतना, लेकिन फल रूप से जब विरक्ति आती हो तो कहोगे मैंने तो कुछ किया ही नहीं है, ये विरक्ति के लिए। मुझे अब इस सब में मजा नहीं आ रहा, मुझे ये अच्छा नहीं लगता, तो स्वाभाविक है मैं इसके लिए योजना नहीं बनाऊंगा, क्योंकि मुझे इसमें आनंद नहीं मिलता। और जब एक भूमिका निभाने की बात आएगी तो मैं तैयार हूं, क्योंकि जब आप आनंद नहीं उठाते तो आप अलिप्त रहते हो। तमिल में आप मूवी देखते हो तो आपको कैसा लगता है सबटाइटल के बिना?
सिर्फ यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ जा रहा है, इतना देखना है, इसके अलावा कुछ समझ नहीं आता है हमें, एक शब्द भी समझ में नहीं आता। इस तरह अब जो भी हो रहा हो, मुझे उसमें, मुझे इसमें रुचि, आपको किसमें रुचि है बोलो, कहाँ से रुचि निकालनी है वो मत बोलो। इसमें तनाव है, इसमें निजानंद है। नियम में तनाव है, है नियमों से जीवन में, क्योंकि आप देखोगे नियम ही इसलिए लेता है। लेकिन मैंने कोई प्रयत्न नहीं किया, मैंने प्रयत्न किया है परमात्मा को निमंत्रण देने का। निमंत्रण, प्रेमी भक्त की साधना मतलब पुकार करो, प्रतीक्षा करो, बस इतना ही। हे परम कृपालु देव, इतना पुकार करो और अब प्रतीक्षा कर। विनंती नहीं बोला है मैंने, विनंती नहीं बोला, प्रतीक्षा। और तनाव कैसे होगा? निर्णय आपको करना हो तो तनाव होगा। आज्ञा में रहने में तनाव होगा या विश्राम? चलो साहब, कल मुझे क्या करना है? तो कहे कल तुम्हें दो बजे की फ्लाइट में अमेरिका जाना है। ओके, तो इसमें आपने तनाव क्या किया? तनाव तो मैंने किया, योजना तो मैंने बनाई, जो मैं तुम्हारी रजा में राजी। एक चीज तय की है, आपकी आज्ञा में मेरा कल्याण है, इसलिए अब आप आज्ञा देते जाओ और ये साधन चलेगा। तो ये जीवन तो ऐसा जीवन है, संन्यास कहो या सर्वसंग परित्याग कहो, कि जिसमें विश्राम ही विश्राम है। आपको लगेगा कष्ट ही कष्ट है। वो कहता है कि कष्ट भी वे भेजेंगे और आराम भी वे भेजेंगे, इसलिए हमें तो कोई विनंती नहीं, कोई तनाव नहीं। हाँ, सो सरकता जाता है, सरकता जाता है, सत्संग करता रहता है। सत्संग मतलब बहुत सारे फूलों के बीच रहना, और जब बहुत सारे फूलों के बीच आप रहते हो तब आप खुद सुगंध से भर जाते हो, और फिर आपको अपनी सुगंध चाहिए, संगत की सुगंध नहीं चाहिए। संग ही नहीं रहेगा, असंग की ओर जाओगे। अब संगत से मुझे सुगंध नहीं चाहिए, मुझे ही ऐसा बनना है। सरकता रहता है, सरकता रहता है, सरकता रहता है। घड़ी भी सरक रही है, अभी रख रहा हूं, तो सरकता जाता है, और सरकते सरकते कब उसका दीपक प्रज्वलित हो जाए, उसके निर्णय कब कार्यान्वय के स्तर पर आ गए, उसे स्वयं पता नहीं चलता। वो सिर्फ संगत में रहता है और सरकते सरकते हो जाता है बस। तो वैसे तो संन्यास क्या है, दीक्षा क्या है, व्रत ग्रहण क्या है, प्रतिमा ग्रहण क्या है, अंतर के भाव की अभिव्यक्ति है और कुछ नहीं। बड़ा कुछ अब जैसे कि पिंजरे में बंद हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा नहीं है। मेरे अंतर में क्या है, आपको मेरे लिए प्रेम हो तो आप या तो मुझे गले लगाओगे? गले लगाने में क्या सुख है? दो चमड़ी इकट्ठा होती हैं, दो हड्डियाँ इकट्ठी होती हैं, लगती है सही में तो, पर लेकिन ऐसा नहीं होता है।
પણ એમ નથી. પ્રેમ
उसमें प्रेम का पोषण होता है, प्रेम प्रकट होता है।
પ્રગટ
इस तरह आप अपनी आंतरिक भावनाओं को व्यक्त करते हैं। हाथ मिलाओ आप या गले लगाओ, तो उस द्वारा, उस बाह्य क्रिया के द्वारा आप अपनी भावनाएँ व्यक्त करने का प्रयत्न करते हैं।
પ્રેસ
और सिर्फ व्यक्त ही नहीं, पोषण भी होता है, प्रकट भी होता है और वर्धमान भी होता है। आपको क्रोध आए तो आप हाथ नहीं मिलाएँगे, आप लात मारोगे। आप नीचे के अंग का ज्यादा उपयोग करोगे, कर्मेंद्रिय का ज्यादा उपयोग करोगे। लेकिन आपको मैत्री दिखानी है या प्यार दिखाना है, आप गले मिलोगे या चुंबन करोगे या हाँ हाथ मिलाओगे। अंतर के भाव की अभिव्यक्ति है। और जो ये मार्ग पर आगे बढ़ता है, सिर्फ अंतर के भाव का ऐलान करते हैं कि मेरी श्रद्धा अब हंड्रेड परसेंट पर पहुँच चुकी है कि उनके साथ चलने के लिए मैं तैयार हूँ। ज्ञानी पुरुष है, मेरा कल्याण अवश्य उनके ज्ञान में है, उनकी आज्ञा के द्वारा ही प्रकट होगा, उनके बल से ही मैं इस मार्ग पर आगे चलने के लिए तैयार हूँ। ये समर्पण का ऐलान है, श्रद्धा और समर्पण का ऐलान है। आप इसे त्याग की घटना मानो ही मत दीक्षा को, आप इसे परम प्रेम की घटना मानो। उसका प्रेम इतना बढ़ गया है, उसकी श्रद्धा इतनी बढ़ गई है कि वो तैयार है। जिसको तुम असुरक्षा समझ रहे हो, उसमें वो बहुत सुरक्षित महसूस कर रहा है। चलिए इसे इसे रोमांटिक अफेयर बनाते हैं। मुझे कोई आँसू नहीं चाहिए आज।
મને કોઈ આંસુ બાસુ નહીં જોઈએ આજે.
या तो आप चढ़ जाओ मंच पर, या तो फिर उनके प्रेम की अनुमोदना करना, उत्सव मनाओ, आँसू नहीं।
આજે કાં તો તમે ચડી જાઓ સ્ટેજ પર અને કાં તો એના પ્રેમની અનુમોદના કરો, સેલિબ્રેટ. નો
तो
તો
त्याग का ज्ञान के साथ कोई कारण कार्य संबंध नहीं है। जो त्याग करेगा उसको ज्ञान होगा, ऐसा कोई नियम नहीं है। जो त्याग नहीं करे उसे ज्ञान नहीं हो, ऐसा भी कोई नियम नहीं है। गृहस्थ अवस्था में भी ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। हमें कोई वैज्ञानिक कारण कार्य संबंध में जाना ही नहीं है। हम तो भगवान के संबंध में उतर रहे हैं। हम तो वैज्ञानिक कारण कार्य में जा ही नहीं रहे। आत्मज्ञान हुआ कि नहीं, आत्मज्ञान हुआ कि नहीं, हम तो अभेदता के आमंत्रण को स्वीकार कर समीपता को अभेदता में बनाने का ये पहला कदम रख रहे हैं, बस दूसरा कुछ नहीं। तो जब कोई हॉस्पिटल में जाता है सर्जरी करने के लिए, हॉस्पिटल में इच्छा से जाता है, ऑपरेशन टेबल पर इच्छा से, उसमें भी एक विशिष्ट ड्रेस होती है। कहाँ गए डॉक्टर, कहाँ गए? कैसा ड्रेस पहनाते हैं आप? एकदम स्कर्ट जैसा, बटन भी नहीं है आपके पास। मुझे तो लगा सब हॉस्पिटल में बटन डोनेट करूं, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, सर्जरी के लिए ऐसे ही चाहिए। हाँ, सही कहा। तो वो भी स्वेच्छा से ही पहनते हैं, टेबल पर भी इच्छा से ही जाते हैं। वो आपको कहता है कि मैं आपको बेहोश कर रहा हूँ, तो हम कहते हैं हाँ, कितना विश्वास है उस सर्जन पर, खराब खराब सब निकाल देगा, अच्छा अच्छा सब रहने देगा। तो जब कोई दीक्षा लेता है तो वो ऐलान करता है कि सद्गुरु वैद्य सुजान तो थे ही, समर्पित मरीज नहीं था, आज समर्पित मरीज भी हो जाएगा। आपकी रजा में राजी, आपके आज्ञा में मेरा कल्याण। तोड़ डालो, तोड़ना पड़े, काटना पड़े, अहंकार, आसक्ति, आग्रह तोड़ दो। मेरा अस्तित्व चमकने वाला है, सुख शांति से चमक रहा है। कोई भी व्रत ग्रहण या प्रतिमा ग्रहण को आप प्रेम की घटना बनाओ। सफेद कपड़ों में क्यों आए हो तुम लोग पता नहीं। आप लोग बड़े रिसेप्शन शादी में जा रहे हो, शायद यही ड्रेस कोड होगा। वो लिखते हैं ना ड्रेस कोड भी, तो ये ड्रेस कोड में आए। पर आपको खुशी तो ऐसी होनी चाहिए कि एक परम प्रेम का आमंत्रण लेकर अभेद होने निकल रहे हैं, और उसका कदम है समीपता कि दो ऐलान करते हैं, दो ऐलान, बस दो ऐलान बताकर मैं रख रहा हूं। दो ऐलान करते हैं आज वो भव्य जीव, दो ऐलान करते हैं। एक तो अपने दोष को ऐलान करते हैं। इजराइल में मैं ही था जब हमने क्राइस्ट के चौदह स्टेशंस किए, तो उसमें जब आखिर से तीसरे स्टेशन पर यीशु को सूली पर चढ़ाते हैं, तो उसमें वहाँ सब क्रॉस रखे हुए होते हैं। आपको स्वयं अपने कंधे पर क्रॉस लेकर जाना होता है। तो मैं क्रॉस के साथ चला, उस भावना के साथ कि जब मैं मेरे गुरु ऊपर जाऊं तो क्रॉस भी लेके आता हूं कि चढ़ाओ मुझे सूली पर। बहुत अहंकार पड़ा है, बहुत आसक्ति है। स्वयं तुम ऐलान करते हो फांसी दे दो मुझे।
तो एक तो दोष का ऐलान करता है कि तुम्हारे दिन भर चुके हैं, क्योंकि मेरे जीवन में एक महान गुरु थे लेकिन एक महान भक्त प्रेमी नहीं था तो कुछ नहीं हो सकता था।
That lover could happen.
सदगुरु वैद्य सुजान थे लेकिन समर्पित शिष्य नहीं था।
शिष्य नहीं था।
हर वक्त टेबल पर जाता था, फिर भाग जाता था, ओटी पर जाके, ऑपरेशन थिएटर पर जाकर भाग जाता था। आज आया हूं, सर्जरी करो और मुझे दोष रहित बनाओ, एक ऐलान। दूसरा ऐलान संसार को करता है कि अब मैंने प्रभु का आमंत्रण स्वीकार किया है और अब मैं अभेदता की तैयारी कर रहा हूं। कोई मेरे पास अब कोई भी प्रकार की अपेक्षा रखना नहीं, किसी भी प्रकार का प्रेम, लगाव, आसक्ति, अपेक्षा कोई भी रखना नहीं, क्योंकि मैंने प्रतिबंध रहित जीवन का स्वीकार किया है।
अपेक्षा
अगर आजकल की नई लड़कियां ब्याह करना चाहती है लेकिन जिम्मेदारी नहीं चाहती है, वे सिर्फ एक कचरे का टुकड़ा है, क्योंकि इस रिश्ते के साथ आप प्रतिबंध में जा रही हो, जहां आपको सब देखना है। आपको ये बात ख्याल में रखनी चाहिए, वरना पचास की उम्र में शादी करना अगर आप में इतनी परिपक्वता नहीं है। सब व्यवहार बहुत ही स्पष्ट होने चाहिए, क्योंकि आपको सिर्फ लेना नहीं है, आपको लेने से ज्यादा देना है। लेकिन कोई कहता है कि ये सब प्रतिबंध में जाकर जीवन, समय, शक्ति, बुद्धि, वृत्ति, वीर्य नष्ट करना है। हमें प्रतिबंध बिना चाहिए, हमारे प्रेम में कोई बाधा ना आए। तो संसार को ऐलान करते हैं कि अब कोई अपेक्षा रखना नहीं हमसे। एक तरफ दोष को ऐलान करते हैं कि मैं ही क्रॉस लेकर आता हूं, इसलिए अब तुम्हें चढ़ना ही है ऊपर। मैं कंधे पर सूली लेकर आ रहा हूं। और दूसरी तरफ संसार को कहते हैं कि मुझसे कोई अपेक्षा नहीं, मैं ये आसक्ति और सब छोड़ रहा हूं और प्रभु को। तो जैसे कि आज मेरा जन्मदिन है, कोई मुझे गुलदस्ता देता है, कोई मुझे जिंदगी भर की प्रतिबद्धता देता है, कोई मुझे वचन देता है, कोई मुझे उनके प्रेम का सबूत देता है, और कोई गुलदस्ते से निपटाते हैं। पूरा घर गुलदस्ते से भरा हुआ है, मना किया है फिर भी देते हैं। मैंने कहा एक कवर दे दो तो मैं दरभंगा में दे दूं, पर अब जैसी जिसकी भावना, गुलदस्ता। सात जीव मुझे कुछ सुंदर भेंट अर्पण कर रहे हैं।